Hello student, I am Ankita Sahu, your teacher. तो आपका क्रीट की कला लास्ट वीडियो में ख़त्म हो गई थी, अब आपका नया टॉपिक स्टार्ट हो गया है माइसीनिया की कला। तो अब हम माइसीनिया की कला के बारे में पढ़ेंगे, आर्ट ऑफ माइसीनिया। इसके पहले थोड़ा सा आपको जो लास्ट वीडियो भेजी थी वो रिमाइंड कराती हूँ, then हम देखते हैं माइसीनिया की कला के अंतर्गत क्या क्या चीज़ें थी। तो मैंने आपको क्रीट की कला इसके पहले पढ़ाया था, तो उसमें जो है मैंने इसने गॉडेस के बारे में बताया था कि इसने जो है दोनों हाथों में सर्प लिए हुए हैं और इसकी प्रभुता को प्रदर्शित किया गया है। इसके वस्त्र जो है वो बहुत कसे हुए पहनाए गए हैं, लंबा जामा है और अनेक झालरों से सजा हुआ है और इसका वक्ष स्थल खुला हुआ है। तो सिर पर मुकुट है और मुकुट पर जंगली बिल्ली बैठी है, कमर पर एक चौड़ी बेल्ट है। इस प्रकार प्रतिमाओं में कई बार सर्पों की देवी और कमर में चारों ओर लिपटे हुए सर्प भी बनाए गए हैं और हाथों में घुमाते हुए भी दिखाए गए हैं। तो इस प्रकार की मूर्तियों में जीवंतता व शक्ति का आभास होता है। प्रायः प्राचीन संस्कृतियों में देवी देवताओं को शक्तिशाली जानवरों के साथ संबंध किया गया है, जैसे शेर, वृषभ, सर्प आदि। अब देखो यहाँ पे जो इसने गॉडेस मिली हुई है तो आप लोग को इसकी, इसका चित्र भी दिखाया था कि किस प्रकार वो बनाई गई है। हाथों में दोनों उसके फैले हुए हाथ है, दोनों हाथ में सर्प हैं और उसने जो मुकुट लगा रखा है उसमें जंगली बिल्ली बनाई गई है। इसने जो जामा पहना हुआ है, कपड़े पहने हुए हैं, वो बहुत कसे हुए मतलब टाइट कपड़े पहने हैं। वक्ष स्थल इनका खुला बनाया गया और झालरों के द्वारा इनका कपड़ों का डिज़ाइंस हुआ है। तो ये जो है पहले के लोग जानवरों को और जो प्रतिमाएं बनती थी उनको, उनका जो संबंध दिखाते थे पशुओं के साथ, जानवरों के साथ, तो इसमें जो है ये इनके शक्ति का प्रतीक मानी जाती थी या शक्तिशाली जानवरों के साथ संबंध इसीलिए दिखाते थे ताकि उनकी जो प्राचीन संस्कृति है वो बनी रहे। और इसमें चित्रित मृदभांड भी मिनोन कला से प्राप्त होते हैं। यहाँ पे चाक व भट्टी के चलन के कारण इस कला की प्रगति और विविध आकारों में पात्र, कप और तस्तरी आदि बनाए जाने लग गए। तो इस टाइम पे जो चाक होता है जिसपे बर्तन बनते हैं और भट्टी, तो भट्टी में पका के ये बर्तन इस टाइम पे बने हुए हैं और बहुत सारे विविध विविध आ, मतलब यहाँ पे वैरायटी देखने को मिलती है शेप्स में जो यहाँ के बर्तन या पात्र उपकरण बने हैं उनमें। तो कप व तस्तरी आदि यहाँ पे बनाए जाने लग गए थे। यह पात्र अंडे के समान पतली परत के चिकने व सुडौल बनाए गए हैं। इनमें काली पृष्ठभूमि पर सफ़ेद व लाल रंग की सर्पिल रेखाओं द्वारा वनस्पति के आलेखन चित्रित किए गए हैं। तो इनका जो शेप है वो कैसा है, अंडे के समान है, चिकने हैं, सुडौल हैं और जो है बैकग्राउंड पृष्ठभूमि पर सफ़ेद और लाल रंग की सर्पिल रेखाओं द्वारा मतलब घुमावदार रेखाएं बनाई गई हैं, उस पर वनस्पति का आलेखन किया गया है। इनका श्रेष्ठ उदाहरण फेस्टॉस से प्राप्त 1900 से 1700 ईसा पूर्व निर्मित पात्र है जिस पर मछलियाँ चित्रण किया गया है। दूसरा पात्र भी यहाँ से प्राप्त हुआ है जिनमें एक तरफ पकड़ने के लिए हैंडल बना हुआ तथा दूसरे का पात्र का मुंह सकरा बनाया गया है। यह कामारेस जग के नाम से प्रसिद्ध है, जो कामारेस नामक पवित्र स्थान से प्राप्त हुआ है या मिलता है। तो ये दोनों पात्र जो है, जो फेस्टॉस से प्राप्त हुआ है, जो कामारेस जिसका नाम है, वो दोनों आप लोग को मैंने चित्र शेयर किए थे लास्ट वीडियो में, तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा है। तो ये जो है इस प्रकार के प्राकृतिक रूपाकारों को काले पृष्ठभूमि पर सफ़ेद रंग तथा भूरे रंग से चित्रित किया जाता था। बैकग्राउंड काले कलर से करते थे, फिर सफ़ेद रंग से डिज़ाइंस बनाते थे। द्वितीय सागरीय शैली को मरीन शैली भी कहा जाता है। इसमें बहुत सारे समुद्री जीवों को चित्रित किया है और जो इसका श्रेष्ठ उदाहरण है मरीन शैली का, वो पलाई कास्ट्रो से 1500 ईसा पूर्व में प्राप्त होता है, जिसको ऑक्टोपस पात्र भी कहते हैं। तो इसकी जो गर्दन बनाई गई है वो बहुत पतली बनाई गई है, दोनों ओर पकड़ने के लिए इसमें कुंडे बने हुए हैं और इस प्रकार के पात्रों पर मटमैले पृष्ठभूमि बैकग्राउंड जो है इनका मटमैले रंग का होता था और लाल और काले रंग से भूरे रंग से ऑक्टोपस चित्रित करते थे, इसलिए इसको ऑक्टोपस पात्र कहा जाता है। इन पात्रों में प्राकृतिक आलंकारिक बहुत दिखाया गया है और यहाँ पे तृतीय प्रसादी शैली है जिसे पैलेस शैली भी कहा जाता है। अलंकारिक तत्वों का यहाँ पे प्रधानता रही है, विशेषता रही है। और जो क्रीट की कला है वो बहुत सजीव रही है, भौतिकवादी थी और समकालीन मेसोपोटामिया मिस्र की कला की कला रूढ़िवादी धर्म नियंत्रित थी। और बारहवीं शताब्दी के लगभग डोरियन जाति के यूनान पर आधिपत्य के बाद क्या हुआ, क्रीट क्रीट ने भी इस जाति का प्रवेश हो गया। किसका? डोरियन जाति का प्रवेश हो गया। और कांस्यकालीन क्रीट की संस्कृति क्या हो गई, धीरे धीरे खत्म हो गई जब यहाँ पे डोरियन जाति आ गई। तो ये आपका क्रीट की कला लास्ट वीडियो में पढ़ाई थी। अब हम माइसीनिया की कला देखते हैं, आर्ट ऑफ माइसीनिया। माइसीनिया यूनान की मुख्य भूमि पर क्रीट के उत्तर की ओर स्थित है। कांस्य काल में ही यहाँ की संस्कृति हेलास केंद्रीय थी, जिसके कारण इसे हेलेडिक कहा गया। यह हेलेडिक युग तीन हज़ार से एक हज़ार ईसा पूर्व तक रहा। अब देखिए ये जो माइसीनिया है वो कहाँ है, यूनान की मुख्य भूमि पर है और ये क्रीट के उत्तर की ओर स्थित है। जो क्रीट महाद्वीप सॉरी द्वीप है उसके उत्तर की ओर स्थित है। कांस्य काल में यहाँ की संस्कृति में हेलास में केंद्रीय थी, मतलब हेलास जगह का नाम है तो हेलास में केंद्र ये जो है सेंटर में मानी जाती है, केंद्रीय थी और जिसके कारण इसे क्या कहा जाता है, हेलेडिक कहा गया है। तो हेलेडिक युग जो है वो तीन हज़ार से एक हज़ार ईसा पूर्व तक रहा। यहाँ के निवासी शक्तिशाली तो थे किंतु मिनोन निवासियों की बात सुसंस्कृत नहीं थी। इसका संपर्क क्रीट की अपेक्षा अंतोलिया और यूनान से अधिक रहा। तो ये जो है यहाँ के जो निवासी हैं वो कैसे थे, शक्तिशाली तो थे किंतु सुसंस्कृत नहीं थे, जैसे कि मिनोन के निवासी थे, जो आपको क्रीट की कला में मैंने मिनोस और मिनोन के बारे में पढ़ाया भी है। तो ये जो है इनका संपर्क क्रीट की अपेक्षा, मतलब क्रीट से कम इनका संपर्क था, अंतोलिया और यूनान से ज़्यादा संपर्क था। और 1500 ईसा पूर्व के लगभग यहाँ हेलेडिक संस्कृति माइसीनिया संस्कृति के नाम से जानी जाने लगी। तो ये देखिए यहाँ पे हेलेडिक जो था, जहाँ पे इसका केंद्र माना जाता था हेलास में, तो हेलास से इसका हेलेडिक नाम पड़ा और हेलेडिक के बाद 1500 ईसा पूर्व में इसे माइसीनिया नाम से संबोधित किया गया या नाम से माइसीनिया नाम से इसको जाना जाने लगा। इस समय क्रीट की शक्ति दुर्बल होने लगी तथा एजियन क्षेत्र में माइसीनिया अपनी भौगोलिक स्थिति और व्यापारिक सुविधाओं के कारण अधिक शक्तिशाली हो गई। तो बताया था आपको कि डोरियन जाति आने पर क्रीट क्रीट की कला की समाप्ति हो गई थी। तो ये क्या हुआ, इस टाइम पे क्रीट की जो कला थी वो दुर्बल होने लगी थी जब माइसीनिया के संपर्क में आए थे ये लोग, और एजियन क्षेत्र में माइसीनिया अपनी भौगोलिक स्थिति और व्यापारिक सुविधाओं के कारण शक्तिशाली हो गया था। इस समय मुख्य भूमि यूनान क्रीट की संस्कृति से अधिक प्रभावित था और माइसीनिया ने मिनोन की लीनियर ए लिपि को कुछ परिवर्तन करके अपनाया, जिसे लीनियर बी कहा गया। तो यहाँ पे जो मुख्य भूमि यूनान को बताया गया है, तो यूनान क्रीट की संस्कृति से बहुत प्रभावित था और माइसीनिया ने मिनोन की कौन सी लिपि को अपनाया, जो लीनियर ए नाम की लिपि थी उसी में कुछ परिवर्तन किए और उसके बाद उसको लीनियर बी नाम से इन्होंने अपना लिया। किसने? माइसीनिया ने। यह समय माइसीनिया संस्कृति का चरमोत्कर्ष था। 1450 ईसा पूर्व में माइसीनियन आधिपत्य को क्रीटवासियों ने स्वीकार कर लिया। तो जो क्रीटवासी थे उन्होंने किसको, माइसीनिया का आधिपत्य, उधर भी अधिकार हो गया क्रीट के साइड भी, और इन्होंने क्या किया, क्रीटवासियों ने इसके आधिपत्य को स्वीकार कर लिया और ये जो है सबसे उत्कर्ष का टाइम माना गया है। इसका प्रमाण मिनोन के भित्ति चित्रों में युद्ध दृश्य की भरमार, वास्तुकला में माइसीनिया स्तंभों का प्रयोग, माइसीनियन समाधियों का मिलना तथा नासोस से लीनियर बी लिपि में यूनानी लेखों का मिलना है। तो ये जो है जब क्रीटवासियों ने इसको स्वीकार कर लिया, अपना लिया, तो इसके कुछ प्रमाण मिलते हैं, तो साक्ष्य मिलते हैं। तो इसके जो प्रमाण मिले हैं वो मिनोन की दीवारों के चित्रों से मिले हैं, भित्ति चित्रों से मिले हैं, जिनमें जो इनके विषय थे वो कैसे थे, युद्ध की भरमार थी, वास्तुकला में माइसीनियन स्तंभों का प्रयोग है और माइसीनिया समाधियों का मिलना तथा नासोस से लीनियर बी लिपि का यूनानी लेखों में मिलना है। इस प्रकार माइसीनिया राजनीतिक व सांस्कृतिक केंद्र बन गया। जब माइसीनिया पूरी तरह से डेवलप हो गया तो क्या हो गया, ये केंद्र बन गया। और माइसीनिया सभ्यता व संस्कृति जो पेलोपोनिसस के नगर राज्यों में फली फूली थी, उनको तीन चरणों में विभक्त किया गया है। तो ये जो माइसीनिया की कला है, ये सभ्यता है, तो ये जो है कहाँ पे, पेलोपोनिसस के नगर राज्यों में फली फूली, इसीलिए इसको जो है तीन जो भागों में या चरणों में बांटा गया है, विभक्त किया गया है। तो पहला है आपका प्राचीन युग, ओल्ड एज, जो 1600 से 1500 तक चला है। तो इस समय के अवशेष छिन्न भिन्न रूप में मिले हैं। इस समय की राजकीय समाधियों से हेररिक को अत्यंत बहुमूल्य आभूषण, स्वर्ण पत्र के नकाब, कांस्य की स्वर्ण खचित तलवारें, स्वर्ण के कवच तथा अन्य उपकरण मिले हुए हैं। तो प्राचीन युग में क्या है, इस समय के जो अवशेष मिले हुए हैं बहुत छिन्न भिन्न, मतलब बहुत ही इधर उधर या फिर टाइम पीरियड में बहुत डिफरेंस है, तो ऐसे यहाँ पे अवशेष प्राप्त हुए हैं। और इस समय जो है जो समाधियाँ मिली हुई हैं, राजकीय समाधियाँ है, उसमें से समाधियों से हेररिक को अत्यंत बहुमूल्य बताया गया है। आभूषण, स्वर्ण पात्र के नकाब मिले हैं, कांस्य की स्वर्ण खचित तलवारें मिली हैं, स्वर्ण के कवच मिले हैं और अन्य उपकरण यहाँ से मिले हुए हैं। संभवतः विश्व के किसी अन्य कांस्यकालीन स्थल से इतना बहुमूल्य कोष प्राप्त नहीं हुआ है। इस समय माइसीनिया का भी दुर्ग महत्वपूर्ण है। तो ये जो है बता रहे हैं कि विश्व में इतना ज़्यादा जब कांस्यकालीन युग चल रहा था तो इतना मूल्यवान, इतना महँगा जो धन की प्राप्ति या फिर जो अवशेषों की प्राप्ति हुई, अभी आपको बताया स्वर्ण पात्र कहाँ से पा, स्वर्ण खचित रेखाएँ कहाँ से पात्र और तलवारें स्वर्ण की बनी हुई कवच, तो ये सारी चीज़ें जो इस टाइम पे इतनी मूल्यवान कोष इनको प्राप्त हुआ, तो ये माई यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है विश्व का मूल्यवान कोष माना जाता है। और इस समय जो है माइसीनिया का जो दुर्ग था, राजप्रसाद था, वो भी बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। तो प्राचीन युग जो है अभी आपका अधूरा है, आपको वो मैं नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी। अगर इस वीडियो में माइसीनिया की कला से रिलेटेड अगर आपको कुछ चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं तो ये मुझसे आप जूम मीटिंग पर डिस्कस करें या फिर मुझसे टेक्स्ट मैसेज पे भी पूछ सकते हैं। और बाकी आपका क्रीट की कला ख़त्म कर दिया है मैंने, तो वो आप लोग फिर से एक बार दोबारा से अच्छे से पढ़ें। Thank you.